लोग सभा के स्पिकर आदरनीय सुमित्रा जी राज सभा के डेप्टरी स्पिकर सिमान प्रफशर कूर्यन जी लोग सभा के डेप्टी स्पिकर सिमान थंपी दुराई जी उपस्ति सभी वरिष्ट महानुभाव 26 नवंबर समिधान दिवस के रूप में बनाना 2015 से प्रारव किया कलपना यह है कि हमारी नई पीड़ी इस समिधान के साथ उसकी प्रक्रिया के साथ उसके उमदा उद्देशों के साथ कनेक्ट रहनी चाहिए ऐसा नहों कि सब कुछ चलता है लेकिन कैसे चलता है पता ही नहीं हो और ऐसी चीजों का एक निरंतर पुनह समरण आवशक होता है और जब मुल्हुच तत्वों का बार बार समरण करते हैं तो तत्कानिन समय के संदर्भ में करते हैं जिस विशे का अर्थ आज से 40 साल पहले होता होगा हो सकता है उसी बात का अर्थ दस साल के बाद अलग रूप में दिखेगा एक प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट होता है लेकिन वो तब होता है जब इन मुल्हुच चीजों के साथ हम हर चीज तो कसते रहेंगे तोलते रहेंगे हमारे स्कूल कालेज के सभी बालकों को समिधान का प्रेम्बल कम से कम साल में एक बार सामोई कुरुप से उसका पठन हो उद्गोष हो व्याख्या हो इससे लाब यह होगा कि सम्विधान के महत्मय का सामाने जीवन में एक स्थान बनेगा बहुत कम देशों के जीवन में ऐसी घटना शायद घड़ती है कि जिसमें सम्विधान का उल्लेग बार बार आता है लेकिन भारत एक देश ऐसा है कि जहां जब जब हम सम्विधान का स्मर्ण करते हैं हमें डॉक्टर बाबा साब आमबेड करका पुन्य स्मर्ण साथ साथ याद आता है याने बाबा साब और सम्विधान सम्विधान याने बाबा साब बाबा साब याने सम्विधान ऐसी जीवन की सिद्धी किसी भी व्यक्ति के जीवन में असंभव है जो बाबा साब आमबेड करके जीवन में हम आज अनुभो कर रहे हैं बाबा साब नहीं कहा था उनके प्रफन में साइज किसी ने उतना रेकनाईज भी नहीं किया हुगा लेकिन जैसे समय बिता गया हम सब को लग रहा है कि कितना महान काम हम लोगों के लिए हुआ है समिधान कि समय ऐसा बड़ला है कि समिधान में से हर कोई अपने अधिकार डूनता रहता है अपने अधिकारों को और अधि हवा भरने का भी प्रयास करता है और बड़े चतूर लोग समिधान को ही आधार बना करके अधिकार का दुरुप्योग करने की हद तक कभी कभी सीमाएं लांग देते हैं इससे एक एनार की पदा होती है और बाबा साब आमवेर कर ग्रामर अफ एनार की की बात करते थे यह हम सबका दाई तो होता है नागरीक हो शासन विवस्ता हो सरकार हो सासन विवस्ता के भिन भिन अंग हो हर एक के बीच तालमेल बिठाने का सबसे बड़ा अगर फोर्स है तो हमारा समिधान है लुब्रिकेशन करने की ताकत भी है तो समिधान में है रक्षा करने की ताकत है तो भी समिधान में है और इसलिए इन समिधान के आत्मा के साथ हमारा जूड़ना बहुत जरूरी है सिर्फ धाराओं के साथ जूड़ने से बाद चलती नहीं है spirit of the constitution और इसलिए आज उसकी process की जो किताब निकली है वो शायद spirit of constitution के लिए कि उस एक पन्ने को खोड़ने के लिए शायद हमें काम आ सकता है तो मैं इसका भी स्वागत करता हूं कि यह बत सही है कि देश आजाद हुआ कि कर्तब भावना की उत्कुरुष्ट अभिव्यक्ति के कारण कि देश का हर नागरीक आजादी का अंदोलन को अपना कर्तब्य मानता था कि देश आजाद होने तक कर्तब्य का भाव इतनी उचाहियों पर पहुंचा था कि जो बीमिसाल था और शताब्दी से अधिक समय तक वह भाव कि लोग जीते थे लेकिन आजादी के तुरंट बात उस उचाहिश से अचानक हम ऐसे नीचे आए कि कर्तब्य का साना भाव अधिकार में परिवर्तित हो गया और अधिकार हक मेरा क्या इसने इस प्रकार से जीवन को ग्रसित कर लिया कि कर्तब्य का लोब होता चला जा रहा है हम समिधान के माध्यम से कर्तब्य और अधिकार का संतुलन कैसे बिठाएं देश के सामने चुनोती है और उस दिशा में इस प्रकार के प्रैत्नों से रास्ते खोजे जा सकते हैं हम 26 जनवरी बड़े गर्व के साथ मनाते हैं लेकिन हम न भुलें कि 26 नवंबर के बिना 26 जनवरी अधूरी है 26 जनवरी की ताकत 26 नवंबर में है और इसलिए इस 26 नवंबर का समिधान दिवस के रूप में नई पीड़ी के लिए विशेश रूप से उसका पुन्य समरन करते हुए उसकी बारिक्यों को जानने का प्रयास अलग अलग जगा पर अलग काम हो करते रहना चाहिए ऑनलाइन कॉंपेटिशन हो कभी समिधान पर बालों को के लिए ऐसे राइटिंग कॉंपेटिशन हो यही चीज़े हैं आखिर कर लोगों को इसके साथ जोड़ती है कि इन दिनों ब्रस्टाचार काला धन उसके खिलाब एक बहुत बड़ी लड़ाई देश लड़ रहा है देश का सामान्य नागरीक इस लड़ाई का सिपाई बना है उसको लगता है कि सत्तर साल तक इसी कानून नियोमों का दुरुप्यों करने वालों ने देश को ब्रस्टाचार में दुबो दिया समिधान कानून का दुरुप्यों करके किया है इस सरकार के इस निर्णे के सबंद में बहुत कम आलोचना हो रही है लेकिन कुछ लोगों की आलोचना क्या है आलोचना ये है कि सरकार ने पूरी तयारी नहीं की मैं समझता हूं कि मुद्दा ये नहीं है कि सरकार ने पूरी तयारी नहीं की ऐसे लोगों की पीड़ा इस बात की है कि सरकार ने किसी को तैयारी करने का समय नहीं दिया दुखिस बात का है अगर उनको एक 72 गंटे भी तैयरी करने के लिए मिल जाते हैं तो वाहवा मोदी जैसा कोई नहीं कितना बड़ा एहम कदम उठाया और इसलिए फिर भी इतना बड़ा देश हैं निर्णे बहुत बड़ा है देश का उजवल भविश्य देखने वालों से इतनी अपेक्षा है कि आईए हम सब मिल करके सांभायने मानवी की कठिनाईयों को दूर करें इस महायग्य में सभल होकर के विश्व के नाम सामने भारत को एक ताकतवर देश के रुप में हम उभारें सारा दुनिया जब सर्वे होता है कि प्रश्टाचार की कतार में बहुत अग्रिम पक्ति भारत का नाम नजराता है भारत को नीचा देखना परता है हमने गर्व से माथा उंचा करना है और इसलिए फैसले लेने होते हैं और फैसलों का अनुपालन करके सिद्धियां भी प्राप्त करनी होती है अर्मन निमंत्र देता हूँ सभी राजदितिक दलों को समाजिक संस्ताओं को मीडिया को दूसरा डिजिटल करन्सी हर किसी को उसके पैसों का हक है हर किसी को उसके पैसे उप्योग करने का हक है कोई रोकता नहीं है लेकिन जरूरी नहीं हर बार नोट हाथ में हो तभी उप्योग हो आज व्यवस्ताएं बहुत उपलब्द है आप अपने मोबाईल फोन से भी अपने सारे रुपिय जहां खर्च करने हो कर सकते हो आपके पाई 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 पर आपका हक है मैं इस माध्यम से जब समिधान की चर्चा हो रही है समिधान इन ववस्ताओं का अभी रक्षक है मैं देश वास्यों जोर वाखास करके समाप का नेत्रूतव करने वारे हर वर्ष से मैं मेडिया से आग्रह करता हूं जिस देश का 5, 65 पतिशत नौजवान हो 35 से कम उमर के नौजवान हो जिस देश में 100 करोड से ज़्यादा मोबाईल फोन हो जिस देश में अब टेकनोलोजी मोबाइल फोन से भी कारोबार करने के लिए सुविधा उपलब तो हो सभी बैंक की अपनी एप हो तो हम क्यों न लोगों को प्रेरित करें लोगों को प्रसिशित करें और यह कोई कठीन काम नहीं है जब आज हम पॉटसअप में जाकर गया अई टी जाकर गया अनपड तम कैसे देखना वाटसअप कैसे फॉरवड करना जितनी सरलता से वाटसअप होता है उतनी सरलता से हम शॉपिंग भी कर सकते हैं अपने मोबाईल फॉन से देश का उजवल भविश के लिए हम एक ट्रांसपरंसी लाने की आवशक्ता है डीजिटल करनसी के और जाने की आवशक्ता है और हिंदुस्तान की 500 शहर 500 शहर इस एक हपते में अगर चाहें तो इस काम को कर सकते हैं आपको हरानी होगी आठ नमंबर के इस निर्णे का सबसे बड़ा प्रणाम का फायता किस ने उठा समाज का मुझे बताया गया कि पहले कि तीन साड़े तीन हजार करोड़ टैक्स आता था आठ नमंबर के बाद तेरा हजार करोड़ उनके खजाने में जमा हो गया है एक पैसा किसके काम आएगा उस गाहों के गरीब बस्ती में कहीं रास्ते बनेंगे कहीं बिजली लगेगी कहीं पानी के नल लगेंगे एक समाज जीवन में क्रांति की दिशा में काम बढ़ रहा है और इसलिए राजनिती के उपर भी समाज विद्के बहुत काम करने होते हैं संभिदान हमें वो प्रेणा देता है संभिदान हमें हमारी विरासतों का समालने की जिम्यवारी देता है लिखा हुआ है उसमें हमारी महान विरासत की समालना ये संभिदानी का हमारी जिम्यवारी है आईए हम सब मिलकर के बाबा साब आम्बेड करने जो महान कायर किया है उसके शब्दों को और भावों को पीडी दर पीडी समयनुकुल संदर्ब में हम उसको जी के सिखे जीना सिखे जी करके दिखाएं और देश को हर पल नई ताकत नई उर्जा देते रहे मैं सुमित्राजी का रदे से बिनंजन करता हूं कि इस बार पार्लामेंट नहीं थी भी स्तारीक को छुटी थी फिर भी उन्होंने इस समधान दिवस के महत्मय को बरकरार रखने के लिए इतना बड़ा प्रकल्प किया है स्टेट में भी उसका इनिसेटिव लिया गया स्कूल कालेजिज में इनिसेटिव लिया गया और दीरे-दीरे करके ये भी एक महत्वण और आवसर के रूप में बनेगा मुझे भी स्वास है मैं इस समय मुझे आने का आवसर मिला मेरी समय की कठिनाई की कारण आपको भी जल्दी जल्दी आना पड़ा इसके लिए मैं शमा चाहता हूं बहुत भाद धन्यवाद